हेलो यूट्यूब फैमिली, आप सारे लोगों का स्वागत है हमारे चैनल चाणक्या स्टडी पॉइंट में। मैं आशा करता हूं कि आप सारे लोगों का तैयारी जो है वो काफ़ी अच्छा चल रहा होगा, ताकि आप लोग अपने BOARD EXAM 2025 में अच्छे रिजल्ट से पास करें। जो आपका टारगेट है साढ़े चार सौ प्लस, वो अंक आप प्राप्त कर सु-, कर सके, ठीक है। उसी क्रम में आगे बढ़ते हुए हम लोगों ने जो है आप सबों के लिए क्वेश्चन बैंक का सीरीज स्टार्ट कर दिया है। जिसने भी इससे पहले वाले वीडियो को नहीं देखा है अभी तक तो वो जाकर देख ले, जिसमें हम लोग 2011 क्वेश्चन बैंक का जो है हिंदी, मैथ और संस्कृत का बात कर चुके हैं। आज इस वीडियो में 2011 क्वेश्चन बैंक का हम लोग बात करने वाले हैं साइंस सब्जेक्ट के बारे में। तो चलिए आज हम लोग इस वीडियो में आपको साइंस सब्जेक्ट के 2011 में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे उन सारे क्वेश्चन का आंसर बताने वाला हूं। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखें। और जितने भी चाणक्या स्टडी पॉइंट के ऑफलाइन से जुड़े हुए बच्चे हैं उनका भी टेस्ट में यही क्वेश्चन आ रहा है, तो उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। चलिए आज हम लोग देखने वाले हैं साइंस का 2011 क्वेश्चन बैंक, ठीक है। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले मैं थोड़ा सा आपको परीक्षार्थियों के लिए जो निर्देश होता है वो बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे आपके सामने आ गया है 2011 का क्वेश्चन बैंक। सबसे पहला निर्देश है, परीक्षार्थी यथासंभव अपने शब्दों में उत्तर दे। तो आपको क्या करना है, आपने अभी तक जो भी समझा है, ठीक है, जो भी कुछ पढ़ा है, तो उसको अपने शब्दों में उत्तर देने का कोशिश करें। ये नहीं कि रटा रटाया हुआ जो गाइड में होता है या फिर जो और जगह होता है वो आंसर आपको नहीं देना है। आपको कितना समझ में आया, आपको कौन सी बात समझ में आई है, उसी का आपको आंसर देना है, वही आंसर लिख कर आना है। इससे आपको पूरा पूरा मार्क्स मिलेगा, ठीक है। आगे है कि आपका जो है दाहिनी ओर आपका मार्क्स दिखाया गया है कि कितने, कौन से क्वेश्चन जो है कितने मार्क्स के हैं, ठीक है। उसके बाद है सभी उत्तर, सभी प्रश्न के उत्तर देना अनिवार्य है। आपको मैं बता दूं कि 2011 से लेकर 2017 तक जो है, 2017-18 तक कोई भी ऑप्शन नहीं दिया जाता, यानी कि आपको जितने क्वेश्चन दिए गए हैं उन सारे का आंसर आपको करना रहता था। लेकिन अभी के टाइम में क्या हो रहा है, अभी के टाइम में जैसे आप लोग 2025 में एग्जाम दीजिएगा तो उसमें 100 ऑब्जेक्टिव आएगा, ठीक है, और उसमें से मात्र आपको 50 ही करना है। और जो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है उसमें 80 ऑब्जेक्टिव आएगा, जिसमें से मात्र आपको 40 करना है, ठीक है। तो आपको सब का सब अनिवार्य नहीं है। चलिए अब आगे देख लेते हैं हम लोग। इस प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए 15 मिनट का एक्स्ट्रा समय मिलता है, ठीक है। देखिए इसमें टाइम कितना है, 2 घंटे 45 मिनट का, ठीक है, 2 घंटे 45 मिनट का टाइम है आपके पास। और उसमें से जो है, ठीक है, उसमें से 2 घंटा 30 मिनट आपको क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मिलता है, क्योंकि ये प्रैक्टिकल का विषय है, इसमें 20 मार्क्स जो है प्रैक्टिकल के लिए भी है और पंद्रह मिनट आपको मिलते हैं, ठीक है, पंद्रह मिनट मिलते हैं आपको क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ने के लिए। चलिए, और यहाँ पे एक और चीज़ है विद्यार्थियों के लिए कि जो है शब्द सीमा का ध्यान रखें क्वेश्चन देते वक्त, ठीक है, क्वेश्चन का आंसर देते वक्त। तो चलिए, ये था कुछ सामान्य निर्देश जो मैं आपको हर एक वीडियो में बता देता हूँ, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। तो सबसे पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, ठीक है। निर्देश दिए गए हैं क्वेश्चन के लिए, उनको भी ध्यान से देखेंगे। एक अंक वाले प्रश्नों के उत्तर एक शब्द में या एक वाक्य में दे, ठीक है। जितने भी एक मार्क्स वाले क्वेश्चन हैं उन सब का आपको आंसर जो है एक वाक्य में या फिर एक शब्द में देना है, ठीक है। उसके बाद देख लेते हैं निर्देश। दो अंक वाले प्रश्नों के उत्तर लगभग पचास शब्दों में, तीन अंक वालों वाले सब प्रश्नों के उत्तर लगभग पचहत्तर शब्दों में एवं पाँच अंक वाले प्रश्नों के उत्तर लगभग डेढ़ सौ वर्ष में। तो आपको क्या करना है, जो शब्द सीमा है उसका भी ध्यान रखना है, यानी थोड़ा बहुत ज़्यादा या थोड़ा बहुत कम चल सकता है, लेकिन अब ऐसा नहीं कि यहाँ पे हम लोग को तीन अंक वाले क्वेश्चन को पचहत्तर शब्द में देने के लिए बोला है तो हम लोग जो है उसको डेढ़ सौ शब्द में देंगे, तो वो थोड़ा सा ऑड हो जाता है, ठीक है। चलिए अब पहला नंबर देखते हैं हम लोग क्वेश्चन। वह कौन सी धातु है जिसे चाकू से भी काटा जा सकता है? देखिए कितना आसान है, इसका क्या होगा आंसर, सोडियम, ठीक है, पहला नंबर का सोडियम होगा, ठीक है। उसके बाद चलते हैं हम लोग, हीरा किस तत्व का अपर रूप है, ठीक है। तो हीरा किसका है, कार्बन का, ठीक है। उसके बाद हम लोग चलते हैं आगे, ठीक है। आप लोग क्या करें, अपने अपने कॉपी में क्वेश्चन के साथ साथ आंसर भी जो है लिखते हुए चले, इससे आपका जो है पूरा तैयारी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। आवर्त सारणी में जो है प्रथम वर्ग, आवर्त सारणी में जो प्रथम वर्ग के तत्व हैं उसमें आपका क्या क्या आता है, हाइड्रोजन के साथ साथ और भी बहुत सारे आते हैं, ठीक है। हाइड्रोजन, हीलियम आपका हो गया दूसरा लास्ट वाला, उसके बाद फिर लिथियम, ये सब आता है। तो आप किसी एक का एग्जाम्पल दे सकते हैं। तो तीसरा का आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका हाइड्रोजन, ठीक है। निम्नलिखित समीकरण को संतुलित करें। चलिए इसके बाद का देख लेते हैं हम लोग। ये आपके सामने जो है दिया गया है इक्वेशन, इसको आपको क्या करना है, संतुलित करना है। देखिए यहाँ पे F E two O three plus two A I, और फिर इधर क्या है three A I two O three plus two F E. देखिए क्या क्या यहाँ पे आपको संतुलित करना पड़ेगा। यहाँ देखिए सबसे पहला में जो है एफ ई टू है, राइट साइड में भी एफ ई टू है, उसके बाद ओ देखिए यहाँ थ्री है और यहाँ पे कितना ओ थ्री थ्री जा नाइन, ओ कितना है इसमें नाइन है, ठीक है, नाइन ओ है राइट साइड, तो ओ को आपको संतुलित करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे टू ए आई है तो यहाँ कितना है आपका जो है सिक्स ए आई है, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले सबसे पहले जो है यहाँ पे हम लोग को करना पड़ेगा कि हम लोग को F E two O three के आगे जो है थ्री लगाना होगा, ठीक है। F E two O three, three लगा देंगे तो एफ ई कितना हो जाएगा सिक्स, अब प्लस उधर कितना है सिक्स ए आई है तो यहाँ पे लिख देंगे सिक्स ए आई, ठीक है। और एरो देने के बाद आपको, आपको आ जाएगा three A I two O three plus six F E, ठीक है। अब देखिए अब आपका समीकरण जो है संतुलित हो गया होगा। देखिए यहाँ पे थ्री टू ज़ा कितना हो गया सिक्स एफ ई, इधर भी six F E, six A I तो थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स ए आई यहाँ भी, ओ हो गया थ्री थ्री ज़ा नाइन, यहाँ पे भी थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो ओ नाइन, तो सब कुछ जो है आपका संतुलित हो गया। तो आंसर क्या हो जाएगा three F E two O three plus six A I, arrow दे के three A I two O three plus six F E, ठीक है, ये होगा आपका आंसर। चलिए अब अगला क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। लोहा ऑक्सीजन के संयोग कर क्या बनाता है, ठीक है। लोहा जब ऑक्सीजन के संयोग से मैक्सिमम चीज़ जो है, ठीक है, वो क्या बनाएगा, ऑक्साइड ही बनाएगा, तो लौह ऑक्साइड, इसका आंसर क्या होगा लौह ऑक्साइड, पाँच नंबर का, ठीक है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। हरे पौधे में किस घटक के अभाव में प्रकाश संश्लेषण संभव नहीं हो पाएगा, ठीक है। हरा में सबसे पहले आपको पता होना चाहिए पौधे में जो है प्रकाश संश्लेषण क्रिया को कौन करता है, तो वो करता है पौधे का जो है जो पत्ता होता है, ठीक है, पत्ता होता है वही करता है क्या, प्रकाश संश्लेषण का क्रिया। अब पत्ते में जो हरे पत्ते होते हैं उसमें क्या पाया जाता है, तो क्लोरोफिल, ठीक है, क्लोरोफिल पाया जाता है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, क्लोरोफिल, जिसको हिंदी में हम लोग शायद बोलते हैं आपका पर्णहरित, ठीक है, हिंदी में बोलते हैं हम लोग पर्णहरित। इसका आंसर हो जाएगा आपका सिक्स नंबर का जो है क्लोरोफिल या फिर पर्णहरित, ठीक है। चलिए सेवन नंबर में हम लोग देखते हैं, दो तंत्रिकाओं के मध्य खाली स्थान को क्या कहते हैं, तो दो जो तंत्रिकाओं के मध्य जो खाली स्थान होता है उसे हम लोग कहते हैं सिने सिनेप्टिक जो है सिनेप्टिक दरार, ठीक है, सिनेप्टिक दरार। आप लोग ध्यान से सारे क्वेश्चन को जो है करते हुए चलिए और सॉल्यूशन भी जो मैं आंसर बता रहा हूँ उसे भी अपनी कॉपी में लिखते चलिए, ठीक है। अब है एट नंबर में, मनुष्य में चीनी के पाचन में कार कौन हार्मोन सहायक होता है, ठीक है, ठीक है। तो हमारा जो है आठ नंबर में था मनुष्य के मनुष्य में जो है चीनी के पाचक के लिए कौन सा हार्मोन सहायक होता है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा चीनी के लिए आपका होता है इंसुलिन, ठीक है। आंसर भी मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, आप लोग कॉपी में अपना जो है साथ ही साथ लिखते चलिए, ठीक है, इंसुलिन हो जाएगा। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नाइन नंबर में है मनुष्य में कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या कितनी है, तो आपको याद होगा, पढ़े होंगे, छियालीस गुणसूत्रों की संख्या होगा या फिर आप बोल सकते हैं तेईस जोड़े, ठीक है, या तो आप छियासी बोल छियालीस बोल सकते हैं या फिर क्या बोल सकते हैं तेईस जोड़े, दोनों ही सही है, ठीक है।
उसका आंसर वही होगा छियालीस या फिर तेईस जोड़े। अब आगे चलते हैं हम लोग दस नंबर में, श्वसन कैसी रासायनिक अभिक्रिया है? तो श्वसन जो है वो एक है दहन अभिक्रिया। कैसी है? दहन अभिक्रिया है, श्वसन दहन अभिक्रिया है, ठीक है। उसके बाद हम लोग चलते हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन में, ओम के नियम में किसका मान अचल है? तो ओम के नियम में जो है ताप का मान अचल है, ठीक है, यानी ताप का मान क्या रहता है? फिक्स रहता है। चलिए उसके बाद जो है बारह नंबर में देखते हैं हम लोग, विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है, ठीक है। तो शक्ति किसमें हम लोग मापते हैं? वाट में। सब शक्ति हम लोग मापते हैं वाट में, तो इसका आंसर भी क्या हो जाएगा? वाट, ठीक है। बारह नंबर का आंसर हो गया आपका वाट। तेईस नंबर में चलते हैं हम लोग, सॉरी तेरह नंबर में चलते हैं हम लोग, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी क्या है? स्पष्ट दूरी की जो है न्यूनतम, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी, तो इसका हो जाएगा ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, ठीक है, सेमी जिसको आप लोग बोलते हैं, ट्वेंटी फाइव सेमी, ये हो जाएगा स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी। चलिए अब आगे चलते हैं हम लोग चौदह नंबर में, बायोगैस का प्रमुख घटक क्या है? बायोगैस का जो है प्रमुख घटक है आपका वो है मीथेन, ठीक है। चौदह नंबर का आंसर क्या हो गया आपका? मीथेन, बायोगैस का प्रमुख घटक, ठीक है, बायोगैस का प्रमुख घटक हो गया आपका मीथेन। चलिए उसके बाद पंद्रह नंबर में है आपका वन संरक्षण का एक प्रमुख उपाय है। तो वन संरक्षण के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं? हम लोग जो है पुनर्रोपण करेंगे, ये सबसे जो है महत्वपूर्ण बात है, पेड़ लगाना होगा हम लोगों को, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा पुनर्रोपण। उसके बाद है आपका सोलह नंबर में प्रतिस्थापन अभिक्रिया क्या है, उदाहरण देकर समझाइए। यहाँ से देखिए आपका टू मार्क्स का क्वेश्चन स्टार्ट हो गया। तो चलिए हम लोग चलते हैं इसके आंसर की तरफ। पहला है प्रतिस्थापन अभिक्रिया क्या है, उदाहरण देकर समझाइए। प्रतिस्थापन आप लोग को समझ में आ रहा होगा कि जिसमें जो है क्या होता है, परमाणु यौगिक जो है उसका, उनका विस्तार स्थान जो है इधर उधर हो जाता है, ठीक है। तो चलिए हम लोग जो है आगे देखेंगे, यानी जो भी यौगिक और परमाणु के अणु होते हैं वो अपना स्थान चेंज कर लेते हैं प्रतिस्थापन में, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे आगे के बारे में, ठीक है। चलिए सोलह नंबर और सत्रह नंबर का मैं आपको आंसर दिखा देता हूँ, वहाँ से आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए सोलह नंबर का जो आंसर है प्रतिस्थापन अभिक्रिया, वैसी अभिक्रिया, वैसी रासायनिक अभिक्रिया जिनमें, ठीक है, जिनमें अभिकारक के परमाणु तथा, ठीक है, तथा समूह यौगिक के परमाणु अथवा समूह को विस्थापित कर उनका स्थान ग्रहण करते हैं, प्रतिस्थापन प्रक्रिया कहलाती है, अभिक्रिया कहलाती है, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या होगा एग्जाम्पल में, C H four plus C L two को हम लोग सूर्य प्रकाश देकर रिएक्शन करवाएं, वो क्या किया, सी एच थ्री जो है सी एल के साथ चले गया, यानी ये किसका स्थान ले लिया, इसके साथ, और एच सी एल यानी एच जो है वो किसके साथ चले गया, इसके साथ, यानी दोनों जो है अपना स्थान चेंज कर लिया, इधर से एक सी एल इसमें आ गया और इधर से एक एच इसमें चले गया। इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, इसी को हम लोग बोलेंगे जो है प्रतिस्थापन अभिक्रिया। चलिए अब आगे चलते हैं, हम लोग सत्रह अठारह नंबर का क्वेश्चन को देखते हैं और उसको भी हम लोग समझेंगे, ठीक है। देखिए सत्रह नंबर में है आपका ऊर्जा स्रोत, ठीक है। ऊर्जा स्रोत के रूप में जीवाश्म ईंधन तथा सूर्य की तुलना कीजिए और अंतर लिखिए, ठीक है। अठारह नंबर में है ग्लूकोज के ऑक्सीकरण से विभिन्न जीवों में ऊर्जा प्राप्त करने के विभिन्न मार्ग क्या है। उसके बाद है आपका उन्नीस नंबर में जैविक आवर्धन क्या है, क्या परितंत्र के विभिन्न स्तरों पर जैविक आवर्धन का प्रभाव भी, ठीक है, प्रभाव भी भिन्न होता है, क्यों? तो इन दोनों चीज़ों को बताना है। तो चलिए देखते हैं हम लोग इसके सॉल्यूशन की तरफ। देखिए सत्रह नंबर में जो है आपका जीवाश्म ईंधन एवं सूर्य ऊर्जा में अंतर, ठीक है। सबसे पहले हम लोग कॉलम बना लेंगे, आप लोग वहाँ पे लिख दीजिएगा जीवाश्म ईंधन एवं सूर्य ऊर्जा में निम्नलिखित अंतर है, ठीक है। निम्नलिखित अंतर लिख के उसके बाद कॉलम बना दीजिएगा दो ठो, उसमें जो है पहला में लिखिएगा जीवाश्म ईंधन, दूसरा में सूर्य ऊर्जा, और जिसमें जितना आता है आपको वो लिख देना है, ठीक है। चलिए तो जीवाश्म ईंधन में पहला यह ऊर्जा का अनवीकरणीय स्रोत है। अनवीकरणीय मतलब क्या, यह एक बार खत्म हो जाए तो फिर वापस इसे जो है नहीं ला सकते, ठीक है। लेकिन सूर्य का प्रकाश क्या है, यह ऊर्जा का नवीकरणीय स्रोत है, यह खत्म नहीं होगा अभी, ठीक है। इनके भंडार सीमित हैं, ठीक है। जीवाश्म ईंधन के क्या है, भंडार सीमित है। उसके बाद जो है इनका स्रोत असीमित है, सूर्य प्रकाश क्या है, असीमित है। उसके बाद है यह प्रदूषण युक्त ईंधन है, यह प्रदूषण मुक्त ईंधन है, ठीक है। तो सूर्य प्रकाश से क्या कोई प्रदूषण भी होता है? नहीं होता है। लेकिन जीवाश्म ईंधन जो है उससे प्रदूषण होता है, ठीक है। ये तीन पॉइंट यहाँ पे दिया गया है, आप लोग चाहे तो एक दो पॉइंट और भी लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं हम लोग अठारह नंबर में। अठारह नंबर का क्वेश्चन था आपका कि जो है अठारह नंबर में क्वेश्चन था आपका कि ग्लूकोज के ऑक्सीकरण से विभिन्न जीवों में ऊर्जा प्राप्त करने के विभिन्न मार्ग क्या है, ठीक है। तो उसी का हम लोग सॉल्यूशन देख लेते हैं। श्वसन एक जटिल रासायनिक अभिक्रिया है, ठीक है। इसमें ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का आदान प्रदान होता है तथा ऊर्जा मुक्त होती है, ठीक है। मुक्त करने के लिए खाद्य का ऑक्सीकरण होता है। तो ऑक्सीकरण सबसे पहले श्वसन एक क्या है, जटिल रासायनिक प्रक्रिया है और इसमें ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का आदान प्रदान होता है और खाद्य पदार्थ का जो है ऑक्सीकरण होता है, ठीक है। यहाँ पे एक जो है इक्वेशन दिया हुआ, इक्वेशन के माम, ठीक है, इक्वेशन के माध्यम से भी हम लोग समझेंगे, ठीक है। देखिए इक्वेशन में आपका C six H twelve O six plus six O two equal to six C O two plus six H two O plus ऊर्जा, ठीक है, प्लस क्या, ऊर्जा। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे क्या बोला गया है, C six H twelve O six किसका है पता है आपको, ये है ग्लूकोज का, ठीक है। उसके बाद ऑक्सीकरण हम लोग करते हैं तो इसका मतलब क्या है, ऑक्सीजन उसमें डालते हैं, उसके बाद वो रिएक्शन करता है, ठीक है। तो यहाँ पे वही हो रहा है, इसको आप लोगों को लिख लेना है। चलिए उसके बाद उन्नीस नंबर में हम लोग चलते हैं।
उन्नीस नंबर का क्वेश्चन था आपका, जैविक आवर्धन क्या है? क्या पारितंत्र के विभिन्न स्तरों पर जैविक आवर्धन का प्रभाव भी भिन्न होता है, क्यों? इसको आपको बताना है, ठीक है। तो चलिए इसका सॉल्यूशन हम लोग देख लेते हैं। विभिन्न साधनों द्वारा अगर आप लोगों को वीडियो की क्वालिटी में कुछ कमी नज़र आ रही होगी तो आप लोग क्या करें, वीडियो की क्वालिटी को बढ़ा ले, ठीक है, उससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। वीडियो क्वालिटी थोड़ा हाई करके देखें, ठीक है। विभिन्न साधनों द्वारा हानिप्रद रसायनों को रसायनों का आहार श्रृंखला में प्रवेश कर शरीर में सांद्रित होने की प्रक्रिया को जैव आवर्धन कहते हैं, ठीक है। जैव आवर्धन आप लोग समझ गए होंगे। हम फसलों को रोगों से बचाने के लिए कीटनाशक, पीड़कनाशक आदि रसायनों का छिड़काव करते हैं। इनका कुछ भाग मिट्टी द्वारा भूमि में रिस जाता है, जिसे पान जिसे पौधे जड़ों द्वारा खनिजों के साथ ग्रहण कर लेते हैं। इन्हीं पौधों के उपयोग से वे रसायन हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं, ठीक है, प्रवेश करते हैं तथा पौधे में लगातार सेवन से उनकी सांद्रता बढ़ती जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप जैव आवर्धन का विस्तार होता है, ठीक है। मैं आशा करता हूं कि आप लोग जो है अच्छी तरह से समझ रहे होंगे, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे क्वेश्चन को देखेंगे सॉल्यूशन के साथ। उन्नीस तक हमारा हो चुका है, इसमें टोटल जो है तीस क्वेश्चन है, ठीक है। तीसों का आंसर मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, आप लोग लास्ट तक बने रहे, ठीक है। चलिए देखिए बीस नंबर में आपका क्वेश्चन है, विद्युत बल्ब का नामांकित चित्र बनाइए, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे विद्युत बल्ब का नामांकित चित्र। इक्कीस नंबर में आपका, ठीक है, कि जो है कांच के आयताकार सिल्ली में अपवर्तन के दो किरणों का नामांकित चित्र बनाइए। दोनों चित्र है, चलिए हम लोग पहले इसको देख लेते हैं, समझ लेते हैं, फिर आगे इसके बाद आपका स्टार्ट हो जाएगा तीन मार्क्स वाला क्वेश्चन, ठीक है, थ्री मार्क्स का। अभी तक यहाँ चल रहा है दो मार्क्स का। देखिए बीस नंबर का आंसर आपके सामने है, बल्ब का नामांकित चित्र। तो बल्ब हम लोग कैसे बनाएंगे, सिंपली जो है आपको क्या करना है, बल्ब का डायग्राम ऐसे बना लेना है, ठीक है, यहाँ पे इस टाइप से कर देना है। उसके बाद अंदर में आपको क्या देना है, सबसे इम्पोर्टेंट जो है अंदर में आपको फिलामेंट देना है, ठीक है। फिलामेंट किस चीज़ से बना होता है आपको पता है ना, फिलामेंट किस चीज़ से बना होता है, तो टंगस्टन से बना होता है, ठीक है। आप लोग अगर चाहें तो इसके बारे में थोड़ा बहुत लिख भी सकते हैं, ठीक है। ये हो गया आपका बल्ब का नामांकित चित्र। फिलामेंट के बारे में थोड़ा सा लिख भी दीजिएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग कांच की सिल्ली में जो है अपवर्तन को देखेंगे, ठीक है। बीस नंबर में आपका था कांच की आयताकार सिल्ली, इक्कीस नंबर में सॉरी, कांच की आयताकार सिल्ली में अपवर्तन के दो किरणों का नामांकित चित्र बनाइए या फिर खींचिए, ठीक है। चलिए देखिए हम लोग, ये है हमारा एक कांच का सिल्ली, ठीक है।
कांच का जो है सिल्ली है। अब देखिए इसमें हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ से एक रे को डालेंगे, ठीक है, आपतित किरण इधर, यहाँ से एक रे को हम लोग डालेंगे तो वो क्या होगा, थोड़ा सा अपवर्तन करेगा, ठीक है, थोड़ा सा अपवर्त होके फिर जो है बाहर निकलेगा कांच की सिल्ली से, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, आपतित किरण, और ये क्या हो गया हमारा, यहाँ से निकलेगा आपतित किरण, ठीक है। अब देखिए इसमें जो है नॉर्मल दो जगह रहेगा, नॉर्मल कहाँ कहाँ रहेगा, एक हमारा यहाँ रहेगा, इसको आप लोग को डॉटेड लाइन से दिखाना है, ठीक है। उसके बाद आपका नॉर्मल जो है दोनों हम लोग डाल देंगे। उसके बाद देखिए अगर हम लोग यहाँ पे अपवर्तन नहीं होता तो जो हमारा आपतित किरण है वो ऐसे सीधे निकलता, ठीक है, सीधा जाना चाहिए, लेकिन अपवर्तन के कारण वो कहाँ से निकल रहा है, यहाँ से निकल रहा है, ठीक है। इस चीज़ों को ही बस आप लोगों को दिखाना है। तो दो आपको जो है मीडियम भी लेना होगा, तो पहला हम लोग ले लिए हवा, दूसरा क्या ले लिए ग्लास, ठीक है, सिल्ली। चलिए अब हम लोग देखते हैं 22 नंबर के क्वेश्चन को, फिर हम लोग उसको समझेंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन में बढ़ते हैं आगे हम लोग वीडियो में। देखिए 22 नंबर में है आपका धातु कर्म क्या है, ठीक है, धातु कर्म क्या है, इसके विभिन्न चरणों को लिखें। उसके बाद है आपका 23 नंबर में विरंजक चूर्ण क्या है, इसका रासायनिक नाम, सूत्र एवं उपयोग लिखें, ठीक है। चलिए तो देखते हैं इसके आंसर को। चलिए 22 नंबर में सबसे पहले देख लेते हैं। 22 नंबर का आपका क्वेश्चन था कि धातु कर्म क्या है, ठीक है, इसके विभिन्न चरणों को लिखें। तो देखिए अयस्कों से धातुओं का निष्कर्षण, ठीक है, अयस्क किसके बोलते हैं हम लोग, ओर, ठीक है, ओर को बोलते हैं। जो हमारा, जैसे मान लीजिए हम लोग मिट्टी की खुदाई करेंगे, अगर माइनिंग का काम करेंगे तो उससे हम लोगों को क्या मिलेगा, सबसे पहले अयस्क मिलेगा। फिर हम लोग उससे जो है हम लोग धातुओं अधातु जो भी रहेगा मेटल को हम लोग उससे बाहर निकालेंगे, ठीक है। चलिए तो देखते हैं सॉल्यूशन को। अयस्कों से धातुओं का निष्कर्षण एवं शुद्धिकरण का पूर्ण प्रक्रिया को धातु कर्म कहते हैं, ठीक है। हम लोग धातु को निकाल के उसको साफ सुथरा करके एकदम पॉलिश वॉलिश डाल के, ठीक है, फिनिश जो करेंगे उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, धातु कर्म। तो चलिए यहाँ पे जो है सबसे पहला प्रोसेस है अयस्कों की समृद्धि, उसके बाद दूसरा धातु ऑक्साइड में बदलना, तीसरा है निष्कर्षण, चौथा है शुद्धिकरण। इससे हमारा जो है धातु कर्म का प्रक्रिया पूरा हो जाता है, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं कि जो है विरंजक चूर्ण क्या होता है, ठीक है। तेईस नंबर में हमारा क्वेश्चन था विरंजक चूर्ण। तो विरंजक चूर्ण कैल्शियम, ऑक्सीजन और क्लोरीन के यौगिक हैं, ठीक है। इसे चूने का क्लोराइड भी कहते हैं। विरंजक चूर्ण को और क्या कहते हैं, चूने का क्लोराइड, ठीक है। और विरंजक चूर्ण का जो है फॉर्मूला होता है C A O C L two, ठीक है। आप लोग याद रखिएगा इसको, एग्जाम में भी आता है बार बार, ऑब्जेक्टिव में आपका तो और आएगा, ठीक है। चलिए इसका रासायनिक नाम कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड है, ठीक है। इसका रासायनिक नाम क्या है, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, ठीक है।
उसके बाद जो है इसका उपयोग को हम लोग जान लेते हैं। इसका उपयोग लॉन्ड्री में विरंजक के लिए किया जाता है, ठीक है। उसके बाद जो है कीटाणुनाशक के रूप में जल को शुद्ध करने में किया जाता है। आप लोग अगर अपने आसपास देखे होंगे तो जो पोखर या फिर नदी होता है, नदी तो नहीं, पोखर जो होता है, तालाब जिसको हम लोग बोलते हैं, उसमें क्या होता है, एक वाइट कलर का कुछ डाला जाता है, जैसे छठ पूजा के टाइम में, ठीक है, पानी को साफ करने के लिए वाइट कलर का कुछ पाउडर जैसा डाला जाता है, ठीक है। तो वो और कुछ नहीं, बहुत लोगों को लगता है कि वो चूना है, ठीक है, लेकिन वो चूना नहीं है, वो यही है विरंजक चूर्ण, ठीक है, जिसको हम लोग चूने का क्लोराइड कहते हैं, ठीक है। चलिए उसके बाद शुद्ध करने में हो गया। कागज़ की फैक्ट्री में लकड़ी में मज्जा, पल्प तथा कपड़ा उद्योग में सूती एवं लिनेन का जो है विरंजक के लिए भी इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि आप लोग को क्वेश्चन का जो है आंसर है वो समझ में आया होगा। चलिए हम लोग आगे देख लेते हैं अगले क्वेश्चन को। चौबीस नंबर में आपको पौधों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को सचित्र दर्शाइए। प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया को आपको बताना भी है और उसके बारे में दर्शाना भी है, ठीक है। उसके बाद है आपका पच्चीस नंबर में, यदि एक लक्षण ए अलैंगिक प्रजनन वाली सम, समष्टि के 10 परसेंट सदस्यों में पाया जाता है तथा बी उसी समष्टि में 90 परसेंट जीवों 90 प्रतिशत जो है 90 प्रतिशत जीवों में पाया जाता है, तो कौन सा लक्षण पहले उत्पन्न होगा और क्यों? चलिए दोनों क्वेश्चन के आंसर को हम लोग देखते हैं। देखिए 24 नंबर में है आपका प्रकाश संश्लेषण, ठीक है। 24 नंबर में क्या है? प्रकाश संश्लेषण। प्रकाश संश्लेषण प्रक्रम के समय निम्नांकित घटनाएं घटित होती है, ठीक है। पत्तियों के अंदर पाए जाने वाले हरित लवक सूर्य के प्रकाश के विकिरण ऊर्जा को अवशोषित करते हैं, ठीक है। उसके बाद है विकिरण ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरण तथा जल के अणुओं का हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन में टूटना, ठीक है। जल के अणु टूट जाते हैं। जल का फॉर्मूला क्या होता है? रासायनिक सूत्र एच टू ओ, तो वो क्या होता है? एच और ओ में टूट जाता है, ठीक है, एच प्लस और ओ माइनस, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड से ग्लूकोज का बनना, उसके बाद ग्लूकोज बनता है, ठीक है। तो वही हो गया क्या प्रकाश संश्लेषण का फूड ग्लूकोज। चलिए आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब हम लोग 25 नंबर की तरफ चलते हैं, ठीक है। लक्षण बी अलैंगिक प्रजनन वाली समष्टि में 60 प्रतिशत जीवों में पाया जाता है, जो लक्षण ए प्रजनन वाली समष्टि से 50 परसेंट अधिक है, इसलिए लक्षण बी लक्षण बी जो है वो क्या होगा, पहले उत्पन्न होगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग 26 और 27 के क्वेश्चन को देखते हैं। टोटल 30 क्वेश्चन है, ठीक है, और तीन क्वेश्चन आपको देखना है। उसके बाद आपका क्या होगा, 2011 का साइंस जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको जो है कुछ इंपॉर्टेंट बात बताऊंगा एग्जाम से रिलेटेड, बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड, ठीक है, तो उसे भी आप लोग ध्यान से सुनिएगा। चलिए अब हम लोग चलते हैं छब्बीस सत्ताईस नंबर के क्वेश्चन।
देखिए 26 नंबर का क्वेश्चन आपका बोल रहा है, प्रकाश का वर्ण विक्षेपण से आप क्या समझते हैं, इंद्रधनुष की व्याख्या कीजिए, ठीक है। उसके बाद है 27 नंबर में, दृष्टि दोष क्या है, यह कितने प्रकार के होते हैं तथा इसका निवारण कैसे किया जाता है, तो ये सब बताना। ये सब कितने मार्क्स का है, 3 मार्क्स का क्वेश्चन, ठीक है। और आपका BOARD EXAM 2025 में यही सब क्वेश्चन जो है पूछ सकता है, कितने मार्क्स के लिए, 5 मार्क्स के लिए। तो उस दृष्टिकोण से भी ये सब इंपॉर्टेंट है। आपको मैं बार बार बोलता हूँ कि आपके बोर्ड एग्जाम में जो है सिक्सटी प्रतिशत, साठ प्रतिशत जो है क्वेश्चन कहाँ से रहेंगे, तो क्वेश्चन बैंक से, ठीक है। पी वाई क्यू जिसको आप लोग बोलते हैं, क्वेश्चन बैंक से रहेंगे। तो आप लोग ज़रूर से ज़रूर तैयारी करके जाएं। चलिए उसके बाद 27 नंबर का, 26 और 27 नंबर का क्वेश्चन आप लोग समझ गए होंगे। चलते हैं इसके उत्तर की ओर, ठीक है। देखिए 26 नंबर में है आपका, ठीक है, 26 नंबर में, 26 नंबर में है आपका श्वेत प्रकाश या सूर्य का प्रकाश जब प्रिज्म से गुजरता है तो वह अपने विभिन्न अवयवों में, ठीक है, विभिन्न अव्ययी रंगों में विभक्त हो जाता है, ठीक है। विभिन्न रंगों में विभक्त होने की घटना को प्रकाश का वर्ण विक्षेपण करते हैं, ठीक है, कहते हैं। चलिए ये आपको समझ में आ गया होगा। हम, मैं थोड़ा सा जो है इसको करके भी आपको दिखा देता हूँ किस टाइप से यह होता है। देखिए ये एक प्रिज्म है, ठीक है। प्रिज्म में जब हम लोग एक प्रकाश की किरणों को डालेंगे, ठीक है, प्रकाश की किरणों को डालेंगे तो वो क्या होगा, अपने 7 रंगों में बाहर निकलेगा, ठीक है, जो उसका 7 रंग होता है। ये क्या है, श्वेत लाइट जिसको हम लोग बोलते हैं, या फिर प्रकाश की किरणें, वही हुआ। उसके बाद यहाँ पे अलग अलग रंग में लाल, ब्लू, हरा, जो जो उसका 7 कलर होता है उसमें जो है यह विभक्त हो जाएगा, ठीक है। तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, उसी को हम लोग बोलते हैं, उसी को हम लोग बोलते हैं प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, ठीक है। ये है आपका प्रिज्म, इसे हम लोग बोलते हैं प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, ठीक है। इसे हम लोग एक स्क्रीन पर उतार भी सकते हैं, ठीक है। तो आपको जो है समझ में आ गया होगा। चलिए अब आगे देखते हैं हम लोग इंद्रधनुष के बारे में, ठीक है। तो चलिए देखिए, इंद्रधनुष का बनना प्रकाश के परिक्षेपण क्रिया का परिणाम है। वायुमंडल में उपस्थित वर्षा की बूंदों द्वारा प्रकाश में अपवर्तन तथा पूर्ण आंतरिक परावर्तन के पश्चात विक्षेपित होने से इंद्रधनुष का निर्माण होता है। इंद्रधनुष सदैव सूर्य के विपरीत दिशा में वृत्त के चाप के रूप में दिखता है, ठीक है। इंद्रधनुष आपको कैसा दिखता है, ऐसा दिखता है, और उसमें जो है 7 कलर होते हैं, ठीक है। रेनबो जिसको हम लोग बोलते हैं उसमें टोटल 7 कलर होते हैं, ठीक है। यह कैसे होता है, यह जो वाटर ड्रॉप्स होता है, ठीक है, पानी की बूंदें होती है, उसमें जब लाइट पड़ता है, ठीक है, लाइट जब पड़ता है तो वो 7 रंगों में निकलता है, वहीं से जो है विक्षेपित हो जाता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, रेनबो, ठीक है। समझ में आ रहा होगा आप लोगों को। चलिए उसके बाद दृष्टि दोष के बारे में जान लेते हैं। 27 नंबर क्वेश्चन में आपका दृष्टि दोष था, ठीक है।
तो जिन व्यक्तियों के नेत्र में प्रतिबिंब रेटिना पर नहीं बनता उनके लिए कहा जाता है कि उन्हें दृष्टि दोष है, ठीक है। आप देखिए दृष्टि दोष कितने तरह का होता है, तो दृष्टि दोष होता है आपका निकट दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष, ठीक है, ये सब होता है आपका। अबिंदुकता, जड़ा दूरदर्शिता, ये सब दृष्टि दोष में आता है, ठीक है। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं निकट दृष्टि दोष का, ठीक है। तो निकट दृष्टि दोष में क्या है, निकट, ठीक है, निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए उचित फोकस दूरी के अवतल यानी अपसारी लेंस के चश्मे का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। उसके बाद जो है आपका, ठीक है, यहाँ पे जो क्वेश्चन में था उसमें कहा गया था कि दृष्टि दोष के उपाय को लिखने के लिए, ठीक है, तो यहाँ पे भी वही दिया गया है। तो निकट दृष्टि को दूर करने के लिए हम लोग किसका यूज करते हैं, ठीक है, अवतल लेंस का। किसका यूज करते हैं, अवतल लेंस के चश्मे का, ठीक है। उसके बाद दूर दृष्टि दोष के लिए हम लोग किसका करते हैं, तो उत्तल लेंस का करते हैं, ठीक है, उत्तल लेंस का। जैसे ही उत्तल लेंस को हम लोग अपने आंख पे लगाते हैं तो फिर क्या होता है, प्रतिबिंब रेटिना पर बनना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। उसके बाद है आपका अबिंदुकता। इसमें क्या होता है, इसके उपचार के लिए ऐसे लेंस का उपयोग करना पड़ेगा जिन जिनकी जो है क्षैतिज तथा ऊर्ध्वाधर तल में फोकस अलग अलग हो, ठीक है, क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर में फोकस अलग अलग हो, वैसे लेंस का हम लोग प्रयोग करते हैं किसमें, अबिंदुकता में, ठीक है। उसके बाद है आपका चार नंबर में जड़ा दूरदर्शिता, ठीक है। जड़ा दूरदर्शिता में क्या करेंगे, इसका उपचार दुई फोकसी लेंस से होता है, तो जिसमें फोकस कितना हो, दो, उसी से किसका होता है उपचार, जरा दूरदर्शिता का, ठीक है। चलिए ये था दृष्टि दोष को दूर करने के उपाय, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे क्वेश्चन देखते हैं। सत्ताईस तक हमारा हो चुका है, अब अट्ठाईस, उनतीस और तीस नंबर क्वेश्चन को हम लोग देखें। देखिए अट्ठाईस नंबर में आपका एथेनॉल क्या है, ठीक है, एथेनॉल क्या है, इसका सामान्य सूत्र लिखिए, उदाहरण दें, प्रयोगशाला में अल्कोहल कैसे तैयार किया जाता है, ये भी आपको बताना है, ठीक है। उनतीस नंबर में आपका अत्यधिक व्यायाम के दौरान खिलाड़ी के शरीर पर क्रैम्प यानी जो है जो दर्द जैसा महसूस होता है, क्रैम्प, अचानक दर्द लगता है क्यों। उसके बाद है आपका जब एड्रेनलिन हार्मोन रुधिर में मिल जाता है, ठीक है, तो शरीर में क्या अनुक्रिया होती है, ये सब जो है फाइव मार्क्स के क्वेश्चन है, ठीक है। और ये सब वीवीआई भी है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलिए उसके हम लोग देखते हैं इसके सॉल्यूशन को। उसके बाद जो है आपका तीस नंबर के बाद इकतीस नंबर में आपका कुछ ऑब्जेक्टिव प्रश्न दिए गए हैं दस, ठीक है, उसको भी हम लोग देखेंगे।
सबसे पहले देखते हैं हम लोग 28 नंबर के आंसर को। एथेनॉल अल्कोहल श्रेणी का दूसरा सदस्य है और सभी अल्कोहल में यह सबसे अधिक महत्वपूर्ण और उपयोगी है, ठीक है। इसका सामान्य सूत्र है C S three C H two O H, ठीक है, C S three C H two O H. Alcohol बनाने की विधि, अल्कोहल में पेट्रोल मिलाकर उसे स्वच्छ ईंधन के रूप में उपयोग किया जाता है। यह ईंधन पर्याप्त ऑक्सीजन होने पर केवल सी ओ टू एवं जल उत्पन्न करता है, ठीक है। गन्ना सूर्य के प्रकाश का रासायनिक ऊर्जा में बदलने में सबसे अधिक सक्षम है। गन्ने के रस को सीरा बनाया जाता है। सीरा में किण्वन से एथेनॉल यानी कि अल्कोहल जो है आपका बनाया जाता है। गन्ने के रस से अल्कोहल बनाया जाता है। और भी बहुत सारा चीज़ है, ठीक है, उसको हम लोग बोलते हैं शर्करा, ठीक है। चीनी का वो एक टाइप से क्या बोल सकते हैं, चीनी का जैसा रहता है, ठीक है। उसी में जो है एच टू ओ एंजाइम मिलता है, फिर जो है हमारा ग्लूकोज और फ्रक्टोज में टूटता है, फिर वो जो है एथेनॉल बन जाता है और सी ओ टू जो है रिलीज करता है, ठीक है। उसके बाद आपका 29 नंबर में था, ठीक है, 29 नंबर में जो है आपका अत्यधिक व्यायाम के दौरान खिलाड़ी के शरीर में जो है क्रैम्प लगता है, होने लगता है, वो क्यों होता है, ठीक है। अत्यधिक व्यायाम से खिलाड़ियों की मांसपेशियों में ऑक्सीजन की कमी होती है, जिससे ग्लूकोज के विघटन, ठीक है, ग्लूकोज के विघटन से प्राप्त प्रथम उत्पाद जो है पायरुवेट 3 कार्बन युक्त लैक्टिक अम्ल में परिवर्तित हो जाता है। इसके, इसी लैक्टिक अम्ल का मांसपेशियों में एकत्रित होने के कारण अत्यधिक व्यायाम के बाद खिलाड़ियों की मांसपेशियों में क्रैम्प उत्पन्न होता है। आपको भी कभी अचानक महसूस होता होगा पैर के जो है एड़ी से ऊपर वाले हिस्से में अचानक जो है दर्द, ठीक है, कभी-कभी सोने के टाइम में भी हो जाता है। वो किस लिए होता है? वो हमारे शरीर में लैक्टिक अम्ल बन जाता है, जिसके कारण से होता है, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा ये सारी बातें। अब हम लोग चलते हैं दूसरे नंबर में, ठीक है। एड्रेनलिन को आपातकाल हार्मोन भी कहते हैं, ठीक है। कोई भी व्यक्ति भय या तनाव की स्थिति में होता है तब शरीर स्वयं एड्रेनलिन हार्मोन की बड़ी मात्रा जो है स्रावित कर देता है ताकि व्यक्ति आपातकाल का सामना कर सके, ठीक है। इससे हृदय की धड़कन बढ़ जाती है ताकि हमारी पेशियां को अधिक ऑक्सीजन की आपूर्ति हो सके। पाचन तंत्र तथा त्वचा में रुधिर की आपूर्ति कम हो जाती है। तो ये सारा चीज़ जो होता है एड्रेनलिन के कारण होता है। ये क्या है? आपातकाल हार्मोन, ठीक है। चलिए यहाँ तक आपको जो है समझ में आ गया होगा, और अगर आप लोग इसका स्क्रीनशॉट भी लेना चाहते हैं तो ले लीजिए, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं तीस नंबर क्वेश्चन में है आपका। उनतीस में देखिए एक और अथवा वाला भी क्वेश्चन है, तो इसका भी आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है, लिख लेना है, ठीक है। तीस नंबर में देखिए एसआई मात्रक के साथ विद्युत धारा, विभवांतर और प्रतिरोध को परिभाषित करें और इनमें संबंध नियम की व्याख्या के साथ स्थापित करें। ये वाला क्वेश्चन देखिए, ये वाला क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये बार बार पूछा जाता है, ठीक है। आप लोग इस पर तीस नंबर के क्वेश्चन पर थोड़ा ज़्यादा ध्यान देके इसे अच्छे से समझिएगा, ठीक है। चलिए अब आगे बात करते हैं हम लोग तीस नंबर के सॉल्यूशन की तरफ।
उनतीस नंबर का जो है अथवा का यहाँ पे है आंसर, आप लोग चाहे तो स्क्रीनशॉट ले ले, इसे पढ़ ले, ठीक है। तीस नंबर में देखिए सबसे पहला है विद्युत धारा, ठीक है। सबसे पहला क्या है? विद्युत धारा। किसी चालक में प्रवाहित होने वाली आवेश के प्रभाव की दर को विद्युत धारा का, ठीक है। जितना आवेश उसमें प्रवाह होगा, आवेश मतलब क्या? चार्ज, ठीक है। जितना चार्ज होगा उसी के रेट को हम लोग क्या कहते हैं? करंट कहते हैं, ठीक है। करंट मतलब विद्युत धारा, ठीक है। उसके बाद जो है विद्युत धारा का एसआई मात्रक जो है एम्पियर होता है, ठीक है, एम्पियर। और इसे ए मीटर से मापा जाता है, इसे किससे मापा जाता है? ए मीटर से। चलिए उसके बाद जो है आपका, उसके बाद है विभवांतर, ठीक है। इकाई धन आवेश को विद्युतीय क्षेत्र में किसी एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किए गए कार्य की मात्रा विभवांतर कहलाती है, ठीक है। वोल्ट आपको याद होना चाहिए, जब भी हम लोग बोलते हैं कि इतना वोल्ट आ रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, तो वो क्या होता है? एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक धन आवेश, ठीक है, जो चार्ज जो जाता है उसी को हम लोग मापते हैं किससे? वोल्ट से, ठीक है। उसके बाद है प्रतिरोध, रेसिस्टेंस, ठीक है, रेसिस्टर या रेसिस्टेंस, ठीक है। प्रतिरोध क्या होता है? चालक पदार्थ का वह गुण जो उस पदार्थ का होकर होने वाली प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा का विरोध करता है, ठीक है, तो उसी को हम लोग प्रतिरोध कहते हैं। प्रतिरोध मतलब क्या हो गया? विरोध करना। तो विद्युत धारा में जो विद्युत धारा का विरोध करेगा उसी को हम लोग क्या बोलेंगे? प्रतिरोध, ठीक है। चलिए उसके बाद हम लोग आगे देखते हैं। प्रतिरोध का ऐसा ही मात्रक होता है ओम, जिसका साइन ये होता है ओम, ठीक है। चलिए उसके बाद हम लोग देखते हैं आगे, ये है यहाँ पे सत्यापन, ठीक है। इसका भी आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, कर लीजिएगा। यहाँ पे आपको भी जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है आई का, इसको बस आपको दिखाना है, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे ऑब्जेक्टिव प्रश्न को, ठीक है, जो आपका दिया गया है इकतीस नंबर क्वेश्चन में। वहाँ पे आपको टोटल बीस ऑब्जेक्टिव दिए गए हैं, ठीक है, उसको आपको बनाना है। चलिए देखते हैं ऑब्जेक्टिव प्रश्न को। देखिए थर्टी वन में जो है आपका ऑब्जेक्टिव प्रश्न आपके सामने आ गया है, तो आप लोग इसे जल्दी से जो है बनाना स्टार्ट कीजिए, ठीक है। हीलियम कैसा तत्व है? तो हीलियम जो है आपका वो कैसा तत्व है? हीलियम है आपका अक्रिय, ये किसी से भी क्रिया नहीं कर सकता, ठीक है, तो इसीलिए इसको क्या बोलेंगे? अक्रिय गैस। उसके बाद है जल के, जल में हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन की परमाणु संख्या का अनुपात। तो जल का सूत्र क्या होता है? एच टू ओ। तो यहाँ पे आपको साफ साफ दिख रहा होगा एच कितना है, दो अणु एच के और ओ के एक अणु, तो दो अनुपात एक, ठीक है, ए नंबर हो जाएगा। उसके बाद है आपका आवर्त सारणी में कितने आवर्त हैं? तो आवर्त कितने हैं? सात, ठीक है, आवर्त सात है। उसके बाद है आपका सिलिका क्या है? तो फोर नंबर में आ जाएगा आपका सिलिका जो है उपधातु है, ठीक है, उपधातु मेटेलॉइड्स जिसको हम लोग बोलते हैं। ओ एच का क्रियाशील मूलक क्या है? ओ एच हम लोग किसमें लगाते हैं? एल्कोहल में, ठीक है, एल्कोहल के लिए क्या यूज होता है? ओ एच, याद रखिएगा। ये सब जो है बोर्ड एग्जाम में भी पूछा जाता है, ठीक है।
ओ एच आपका, देखिए यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन है, ठीक है। ओ एच अगर आपको इस प्रकार से दिया गया हो तो ये होगा एल्कोहल का, लेकिन आप यहाँ पे ध्यान से देखिएगा तो आपको ओ एच ऐसा दिख रहा है, ठीक है, यानी इधर भी हम लोग सी लगा सकते हैं, इधर भी हम लोग सी लगा सकते हैं। तो ये जो है एल्डिहाइड ग्रुप का होगा, ठीक है, एल्कोहल नहीं होगा आपका, क्या होगा, एल्डिहाइड। चलिए उसके बाद हम लोग देखते हैं, वैसे लेकिन ओ एच जो है एल्कोहल का ही होता है। चलिए उसके बाद हम लोग देखते हैं छः नंबर में, प्रकृति में ऑक्सीजन का संतुलन कैसे बना रहता है, ठीक है। प्रकृति में जो है ऑक्सीजन का संतुलन प्रकाश संश्लेषण से बना हुआ रहता है, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण में जो है ऑक्सीजन रिलीज होता है और हम लोग जो कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, छोड़ते हैं, वो कौन ग्रहण करता है, पौधा, ठीक है। उसके बाद है आपका सात नंबर में, पौधों में श्वसन क्रिया के अंतर्गत एडीपी के टूटने में कितनी ऊर्जा मुक्त होती है, इसका जो आंसर हो जाएगा सेवन नंबर का वो हो जाएगा three point five kilo joule पर मोल, ठीक है। उसके बाद है आपका आठ नंबर में, मानव हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका चार कोष्ठ होते हैं, ठीक है। नौ नंबर में है आपका मानव हृदय का औसत प्रकुंचन, ठीक है, प्रकुंचन दाब है लगभग कितना है, तो आपका है नौ नंबर में ए एक सौ बीस एम एम एच जी, ठीक है, एक सौ बीस एम एम एच जी। उसके बाद दस नंबर में आपका पौधों में वाष्पोत्सर्जन किस भाग में होता है, तो पौधों में जो होता है वो होता है आपका पत्ता में, वाष्पोत्सर्जन कहाँ होता है, पत्ता में, ठीक है। उसके बाद है आपका कृत्रिम वृक्क, वृक्क वृक्क किसको बोलते हैं आपका, किडनी को, ठीक है। किन अपशिष्ट उप उत्पादों को रुधिर में अपोहन द्वारा पृथक करता है, तो इसका आंसर हो गया आपका इलेवन नंबर का ए, ठीक है, नाइट्रोजन। ट्वेल्व में है आपका हाइड्रा में प्रजनन किस विधि से होता है, तो हाइड्रा में आपका होता है द्विखंडन से, खंड खंड में जो टूटता है दो भाग में, ठीक है, खंड हो जाता है उसका, उसी को हम लोग बोलते हैं द्विखंडन। उसके बाद है आपका तेरह नंबर में, किसी माध्यम में अपवर्तनांक म्यू का मान क्या होता है, म्यू का मान आपको पता है क्या होता है, साइन आई बटे साइन आर, ठीक है, ये वाला आई ऊपर में होगा, साइन आई आर, आई और आर क्या है पता है ना आपको, कौन सा एंगल है, ठीक है। चलिए अब है फोर्टीन नंबर में, दाढ़ी बनाने में कौन सा दर्पण यूज होता है, तो दाढ़ी बनाने में आपका अवतल दर्पण यूज होता है, ठीक है। उसके बाद है आपका स्पेक्ट्रम में किस रंग की किरण का झुकाव अधिक है, तो पंद्रह नंबर में हो जाएगा आपका वो है लाल रंग का झुकाव अधिक है, ठीक है। विद्युत फ्यूज विद्युत धारा के किस प्रभाव पर कार्य करता है, तो सोलह नंबर में हो जाएगा आपका वो है आपका चुंबकीय प्रभाव, ठीक है, किस पे काम करता है, तो चुंबकीय प्रभाव पर। अठा सॉरी सत्रह नंबर में हो जाएगा आपका, सत्रह नंबर में हो जाएगा किस कुंडली का प्रतिरोध ज्ञात करने के लिए सूत्र, तो V इक्वल्स टू होता है आपका I R, ठीक है। तो यहाँ पे आपको आर निकालना है, तो आर का वैल्यू क्या हो जाएगा, V बाय आई, तो V बाय आई कहाँ है, सी नंबर, ठीक है। चलिए हम लोग आगे चलते हैं।
आगे आपका अठारह नंबर में डायनेमो से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है? तो डायनेमो से अठारह नंबर वो होती है दोनों धारा, यानी प्रत्यावर्ती धारा भी और दिष्ट धारा भी, दोनों किससे प्राप्त होता है? डायनेमो से, ठीक है। उन्नीस नंबर में आपका डेंगू उत्पन्न करने वाले मच्छर किस तरह के जल में रहते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बी, गंदा जल में ये लोग रहता है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन बायोगैस ईंधन का स्रोत नहीं है? ठीक है, बायोगैस ईंधन का स्रोत जो है नहीं है कौन? इसका आंसर हो जाएगा आपको गोबर गैस, बायोगैस ईंधन का नहीं है, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा आंसर में जो हमको डाउट लग रहा है, ठीक है, या तो गोबर गैस होगा या नाभिकीय ऊर्जा भी हो सकता है यहाँ पे, जो बायोगैस ईंधन नहीं है, ठीक है। चलिए ठीक है, अब हम लोग चलते हैं अपने लास्ट में, यानी कि यह वीडियो जो है 2011 का जितना भी सॉल्यूशन था मैंने आपको सब जो है इस वीडियो में बता दिया हूँ, ठीक है। तो ये 2011 साइंस का कंप्लीट सॉल्यूशन था, ठीक है। अब देखिए आपको अपनी तैयारी को और भी बेहतर बनाने के लिए क्या करना चाहिए, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन है, सबसे पहला बात जो है कि आप अपना टारगेट सेट कीजिए, ठीक है, कि हमको 400 450 प्लस लाना ही है, ठीक है। क्या है कि आजकल जो है पढ़ाई जो है आसान हो गया, ठीक है। आपको इतने सारे सोर्स ऑनलाइन मिल जाएंगे। आपको यही वाला यूट्यूब चैनल में जो है चाणक्या स्टडी पॉइंट, हमारे यूट्यूब चैनल पर जो है बहुत सारे ऐसे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियो मिलेंगे। जैसे अभी जो है आपका लाइव सेशन चल रहा होगा संस्कृत का, ठीक है। कुछ दिन बाद जो है आप लोगों का एक एक दो और लाइव सेशन चलेगा, यानी टोटल दिन में आपको दो से तीन क्लासेस मिलेंगे, ठीक है। तो उसे भी आप लोग अगर कंटिन्यू देखिएगा अभी से लेके एग्ज़ाम तक, आपका एग्ज़ाम में लगभग तीन मंथ के आसपास बचा हुआ है, ठीक है। तो उसे भी आप लोग अगर पूरा देखिएगा तो आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा पहुंचेगा, ठीक है। बाकी इधर बहुत सारा पूजा भी आ रहा है, तो आप लोगों को क्या करना है, बस इस साल जो है पूजा कम मनाना है, ठीक है। दुर्गा पूजा आ रहा है और भी बहुत सारा पूजा आ रहा है, ठीक है, दिवाली आ रहा है, छठ आ रहा है, तो इस बार आप लोग जो है बहुत कम, यानी अगर दुर्गा पूजा में भी घूमना है अगर आपको तो बस एक दिन, ठीक है, नवमी के दिन बस या फिर दसवीं के दिन बस एक दिन पूजा पाठ कीजिए, ज़्यादा इंगेज नहीं रहिए, क्योंकि आपका बोर्ड में जो है अब बहुत ज़्यादा टाइम नहीं बचा हुआ है, ठीक है। और आप लोग एक क्या करें, एक चार्ट बनाएं, ठीक है। चार्ट में सबसे पहले नंबरिंग लिखिए, उल्टा डेट करके जो है बनाइए, ठीक है। जैसे मान लीजिए अभी मेरा टोटल सौ सौ जो है दिन बचा हुआ है मान लेते हैं, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम लोग, सबसे पहले लिखेंगे सौ, फिर लिखेंगे निन्यानवे, ठीक है, फिर लिखेंगे अंठानवे, फिर लिखेंगे संतानवे, इस तरह से जो है छियानवे, ठीक है, इस तरह से टोटल यहाँ रहेगा एक, जब हम लोगों का जो है एग्जाम जिस दिन स्टार्ट होगा। और आप लोग यहाँ पे डेट डालिए, जैसे आज कितना डेट है, आज है आपका, आज है आपका डेट, ठीक है, सत्ताईस सितंबर है, तो आप लोग यहाँ डालिए सत्ताईस, फिर अट्ठाईस, ठीक है, सत्ताईस अट्ठाईस डालिए, ठीक है। उसके बाद टोटल यहाँ पे आपका फरवरी पहुँच जाएगा, ठीक है, एक तक आते हैं। और डेली क्या कीजिए, उसको कट कीजिए एक एक को, जैसे सत्ताईस तारीख आज ख़त्म हो गया तो उसको कट कीजिए, उसके बाद अट्ठाईस तारीख कल ख़त्म हो जाएगा तो उसको कट कीजिए, उसके बाद जो है उन्नीस आएगा, उनतीस आएगा तो उसको कट कीजिए। उसी तरह जब आपका लास्ट दिन बचेगा, इससे क्या होता है, आपका माइंड पे प्रेशर पड़ता है, ठीक है। माइंड जब आप ये कट कीजिएगा ना रात में सोने से पहले, तो वहाँ क्या होगा, माइंड को लगेगा कि अरे वाह एक दिन और घट गया मेरा, आज कुछ पढ़े कि नहीं, वो आपको सब रिवीजन होते रहेगा, ठीक है। ये थी पहली बात। और दूसरी बात, आप लोगों को क्वेश्चन बैंक में बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, क्योंकि बिहार बोर्ड में जो है क्वेश्चन बैंक से बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन आता है, ठीक है। लगभग सिक्सटी प्रतिशत अंक क्वेश्चन जो है वो क्वेश्चन बैंक से मैच करता है, ठीक है, क्वेश्चन बैंक से मैच करता है। चलिए, तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मैं आशा करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। तो आप लोग क्या करें, इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।